साथियो नमस्कार, साथियो आनन्द से रहें और प्रिकत के साथ सुरक्षित रहें आपका दिन इसी तरह जूही के फूलों की तरह महकता रहे ऐसी हमारी सुपकामनाई है सामने आप जो देख रहे हैं ये जूही की बेल है और ये देखिए पांसोन बारिष का सीजन चल लहा है और इसी समय इसके फूल गुच्छे के रूप में खिलते हैं ये यद्दपी दो साल का पौधा हमारे धर हो गया है लेकिन अच्छे फूल इस बार ही आये हैं इसली बार फूल आये थे लेकिन फूल वो अच्छे नहीं आये थे जब ये बेल पुरानी हो जाती है तब फूल इसमें अच्छे आते हैं और इनकी सुगंद जो है बड़ी दूर तक भीनी भीनी फैलती है ये बहुत अच्छी खुबी है और इन फूलों को जैसे चमेली है बेला है जूही है ये हमारे पुराने सास्त्रों में इनका बड़ा महात औसधी महात और सुन्दरता का महात विसेश कर कालिदास जी ने विसेश रूप से इनका वर्णन किया है अपने ग्रंथों में और ये वास्तों में उसके पात्र भी हैं क्योंकि पहले तो मैंने practical रूप से इनकी सुगंध को नहीं किया था अनभू लेकिन अब जब अनभू हुआ तो वास्तों में जो पाया कि हमारे पुराने ग्रंथों में लिखा गया है वो यतार थै को और इनको भी आजके आनिक युग मे बड़े कम्टीशन का सामना करना पड़ा है बहुत सारे नए नए आधनिक चीजें आ रही हैं मार्केट में और उनका बहुत ही एड़टीजमेंट और हाइलाइट किया जा रहा है और वास्तों में ये हमारी पुरातन जो पहचान थी वो उसको काफी संगर्स करना पड़ा है लेकिन गुनवत्ता तो गुनवत्ता ही रहती है और गुनवत्ता आज नहीं तो कल कल नहीं तो पड़सों कभी न कभी तो इस समाज में अपना इस्थान बनाएगी बनाएगी तो उसी तरह से ये जुही का पौधा आप लोग देख रहे हैं भेल और ये वास्तों में एक बार अगर आप अपने पगिया में लगा लें तो आपके आस पास का वातावरान इदम सुगंधित हो जाएगा और आपको ये लगेगा कि आपने कोई बहुत ही बहुत बढ़िया चीज को घर में लगा लिया है तो देखिए एक काफी अच्छी इसका विकास हुआ है और इसका विकास के लिए ये है कि इसकी मिट्टी को आप डरनिस सिस्टम से बनाईए और ऐसी जगे रखिए जहां इसको धूप भी मिलती रहे धूप मिलना बहुत जरूरी है इसको और फिर ये अपना विकास धीरे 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 करती रहती है बहुत छोटा सा पौधा हम लेके आई थे और गमले में ही इसको मैंने लगाया है और गमले में ही इसका अच्छा विकास हुआ है, कई लोगों की ठिपणी थी जमीन में अच्छा विकास होगा, लेकिन नहीं गमले में ही अगर आप इसको पॉष्टिक ताका इसका ध्यान रखें, तो इसका विकास अच्छा होता रहेगा, और चलिए साब, प्रिकति के प्रि तोटा सा ये एक बागवानी जो है बहुत बड़ा है बागवानी कभ से शुरू हुई और कौन-कौन महान लोगों ने इस कार को किया इसके उपर मैं एक दिन विश्वित चर्चा करूंगा आज तो इतना ही आप लोग अपने-पने काम में लग जाएं अब और बहुत-बहु